नमस्कार फ्रेंड्स, आपको आज जो भी कुछ मैं जानकारियाँ दे रहा हूँ, आप जानते तो होंगे, सुनते तो हैं, मगर ये नहीं जानते हैं कि क्यों ऐसा क्यों होता है। विवाह में सात फेरे क्यों लिए जाते हैं, सात वचन क्यों? तो आज आइए मैं आपको बताता हूँ सात फेरे और सात वचन क्यों लिए जाते हैं। विवाह के दौरान लिए जाने वाले सात फेरे हिंदू धर्म के बहुत मान्यता है। विवाह के दौरान लिए जाने वाले सात फेरों की हिंदू धर्म में बहुत मान्यता है, लेकिन यहाँ गौर करने का विषय यह है कि विवाह में वर वधू सात फेरे ही क्यों लेते हैं? क्या इसकी संख्या इससे ज़्यादा या कम नहीं हो सकती है? यह तो आपने देखा सुना ही होगा, जब तक सात फेरे पूरे नहीं हो जाते तब तक विवाह संस्कार पूरा नहीं माना जाता। भारतीय संस्कृति के अनुसार यह सात अंक बहुत महत्वपूर्ण है। सालों से ही सात अंक की संख्या मानव जीवन के लिए बहुत ही विशिष्ट मानी गई है। भारतीय संस्कार में विवाह से लेकर लोक परलोक तक फैले हैं सात अंक का महत्व। यदि हम नज़र घुमाकर देखें तो सूर्य में प्रकाश की सात रंगें ही होती है। यदि संगीत की बात करें तो इसमें भी स्वरों की संख्या सात है, सारे गमा पाधानी। पृथ्वी के समान ही लोकों की संख्या भी सात है, भू भू, स्व, मह, जन, तप और सत्य। सिर्फ पृथ्वी ही क्यों, लोक परलोक में भी गाया जाता है सात अंक की महत्ता का गुणगान। दुनिया में पाताल, अतल, वितल, सुतल, तलातल, महातल, रसातल और पताल है। द्वीपों तथा समुद्रों की संख्या भी मिलकर सात हो जाती है। प्रमुख पदार्थ की सात है, गोरोचन, चंदन, स्वर्ण, शंख, मृदंग, दर्पण और मणि, जो कि शुद्ध माने जाते हैं। मानव से संबंधित प्रमुख क्रियाएं भी सात ही हैं, जैसे कि शौच, मुख शुद्धि, स्नान, ध्यान, भोजन, भजन तथा निद्रा। पूजनीय जनों की संख्या भी सात ही है, ईश्वर, गुरु, माता, पिता, सूर्य, अग्नि तथा अतिथि। इंसानी बुराइयों की संख्या भी सात है, ईर्ष्या, क्रोध, मोह, द्वेष, लोभ, घृणा तथा कुविचार। वेदों के अनुसार सात तरह के स्नान भी होते हैं, मंत्र स्नान, भौम स्नान, अग्नि स्नान, वायव्य स्नान, दिव्य स्नान, करुणा स्नान और मानसिक स्नान। दुनिया के हर एक कोने व हर एक विषय में सबसे बसे हुए इस सात अंक के महत्व को देखते हुए ही ऋषि मुनियों ने विवाह की रस्म को सात फेरों में बांधा है। दोस्तों, बाकी और कोई रीजन नहीं है और कोई कारण नहीं है जो सात फेरे और सात वचन लिए जाते हैं।
बस मैंने आपको जो भी आपके सामने रखा, यही बात है कि सात फेरों और सात वचन का आज से नहीं, सदियों से इसकी परंपरा चली आ रही है। आज इंसान तो सात फेरा सात वचन लेते ही हैं, देवों ने भी सात फेरे और सात वचन लिए हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी हमारी ये जानकारी, कमेंट करिए, शेयर कीजिए और अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।